नमस्कार मित्रों, मैं Anil kumar Seth, astrology, vastu and numerology expert. आज हम मीन राशि का video लेके आए हैं। मीन राशि का गुरु जो मार्गी होने जा रहा है 18 अक्टूबर 2021 को, उसके ऊपर क्या फल आपको मिलने वाला है। देखिए, गुरु जो है इस समय मकर राशि में चल रहा है, शनि के साथ आपका लाभ भाव में चल रहा है और गुरु धनिष्ठा नक्षत्र में चल रहा है, मंगल के नक्षत्र में। गुरु का जो ट्रांजिट है लाभ भाव में बहुत ही सुंदर बना हुआ है। 18 तारीख को ये मार्गी हो जाएगा। गुरु अभी तक वक्री चल रहा था मकर राशि में और नवंबर में ये दोबारा से कुंभ राशि के आपके बारहवें भाव में प्रवेश करेगा। मीन राशि का अगर देखा जाए तो बृहस्पति आपका राशि का स्वामी है, आपके टेंथ हाउस का जो आपके व्यापार करते हैं उसका कैरियर का स्वामी है। गुरु आपका जो इस समय स्थितियां बनी हुई हैं लाभ भाव में दोनों बड़े प्लेनेट की, वो बहुत सुंदर बनी हुई हैं। अचानक से आपको कोई धन लाभ मिल सकता है और कोई पैतृक संपत्ति की प्राप्ति हो सकती है, प्रॉपर्टी से धन लाभ आ सकता है। मीन राशि के अगर देखा जाए तो दोनों ग्रहों का लाभ भाव में आना अपने आप में एक राजयोग उत्पन्न होता है, क्योंकि 11th house desire का होता है, हमारी विश का होता है, जो हमारी भगवान पूरी करता है। बृहस्पति क्योंकि नीच का है, लेकिन नीचता उसकी शनि भंग कर रहा है, फिर भी ये एक शुभ प्लेनेट है और इसकी दृष्टियों में अमृत होने से आपके रुके हुए काम भी काफ़ी अच्छे बनने वाले हैं। अगर दृष्टियों की बात करें तो गुरु की दृष्टि आपकी वृषभ राशि पर जारी है, जो कि आपकी टॉरस राशि तीसरे भाव पर जारी है। मित्रों से सब सहयोग मिल रहा है, कम्युनिकेशन से सहयोग मिल रहा है। कोई नई इंटरव्यू के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं अगर जॉब में करते हैं काम। और दूसरी बात यह है कि मित्रों से, सिबलिंग से लाभ मिल रहा है। कोई सोशल मीडिया में अगर आप काम करते हैं तो आपको भी इस इससे सपोर्ट काफ़ी मिलने वाली है। सोशल मीडिया जैसे यूट्यूब में आप चैनल चला रहे हैं, काम कर रहे हैं किसी भी तरह सा, तो ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं, उसमें भी आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलेगी। गुरु क्योंकि तीसरे भाव पे दृष्टि जो डाल रहा है वो आपके लिए काफ़ी शुभ प्लेनेट है और आपके जीवन में काफ़ी अच्छा परिवर्तन लेके आ रहा है। गुरु की दृष्टि की बात करें तो गुरु की दृष्टि आपकी आ, आपकी फिफ्थ हाउस पर भी जारी है, जो कि हायर एजुकेशन पर जारी है, बच्चों की ऊपर जारी है, आपके खुद की बॉडी कम्युनिटी के ऊपर जारी है। गुरु की दृष्टि पंचम पर जाने से आप अगर हायर एजुकेशन की तलाश में हैं तो आपको यूनिवर्सिटियों में एडमिशन मिल सकता है, आपको यहाँ पर सीट मिल सकती है। दूसरी बात यह है कि पंचम भाव में दृष्टि जाने से आपके डिसीज़न यहाँ पर पॉजिटिव रहने वाले हैं 18 तारीख के बाद। और कर्क राशि पर दृष्टि जाने से आप अगर शादीशुदा हैं तो आपको लव मेट से भी काफ़ी लाभ मिलने वाला है।
और गुरु की अगली दृष्टि की बात करें तो आपकी कन्या राशि पर सेवन्थ हाउस पर जा रही है, जो कि डेली रूटीन वर्क में गुरु आपका इंप्रूवमेंट लेके आ रहा है। कार्य क्षेत्र में आपका बदलाव दिख रहा है, यानी कि जो आप कार्य क्षेत्र करते हैं उसमें कुछ चेंज दिख रहा है। हो सकता है कि आपको एक स्थान से दूसरे स्थान में परिवर्तन किया जाए या फिर एक सीट से दूसरी सीट पर आपको बैठाया जाए, जो नया काम आपको मिलने वाला है। अगर आप बिजनेस करते हैं तो पार्टनरशिप में आपका कोई नया काम शुरू होने वाला है। व्यापार में आपको काफ़ी धन लाभ भी मिलने वाला है, क्योंकि सेवन्थ हाउस पार्टनरशिप का भी होता है। और अगर आप शादीशुदा हैं तो लाइफ पार्टनर के साथ मिलकर भी आप कोई कंपनी खोल सकते हैं, नया काम शुरू कर सकते हैं। आईटी क्षेत्र में है, क्योंकि कन्या राशि पर दृष्टि है, कम्युनिकेशन का काम करते हैं, आईटी सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री का काम करते हैं, तो उसमें भी गुरु बहुत अच्छा आपको धन लाभ मिलने वाला है। गुरु की जो दूसरी राशि है वो है धनु राशि, जो कि आपके टेंथ हाउस की राशि है, उससे अगले भाव में गुरु है। तो ये एक अच्छा साइन है कि कोई भी प्लेनेट जब अपने भाव से अगले भाव में हो तो आपको अच्छा लाभ देता है। दशम स्थान आपके व्यापार का, मान प्रतिष्ठा का है, आपके पद का है, उसमें गुरु का फायदा हो रहा है, आपको पब्लिक से सपोर्ट मिल रही है, आपके मान प्रतिष्ठा में व्यापार में वृद्धि कर रहा है और आपकी जॉब में भी काफ़ी अच्छा फायदा मिल रहा है। कोई बड़े भाई से आपको लाभ मिल सकता है, क्योंकि 11th house elders का होता है। एल्डर्स यानी कि जो आपके एल्डर है घर में, जैसे दादा परदादा हुए, आपके माता पिता हुए, वो एल्डर्स का होता है। गुरु एक एल्डर का भी कारक ग्रह माना जाता है और शनि भी इन चीज़ों का माना जाता है। भगवान की भी आपके ऊपर काफ़ी जिसको कहते हैं ब्लेसिंग आ रही है। तो ये गुरु का जो राशि, मतलब सॉरी, ये जो गुरु का जो मार्गी होना आपके लिए बहुत ही सुंदर है। धनिष्ठा नक्षत्र में है, मंगल के नक्षत्र में है और सेकंड हाउस को भी एक्टिवेट कर रहा है। मंगल के नक्षत्र में होने से कोई परिवार में धन लाभ अचानक से मिल सकता है आपको। मंगल की दूसरी राशि आपकी नवम भाव की राशि है, यानी कि भाग्य को भी उदय कर रहा है गुरु। लंबी दूरी की यात्रा आपकी दिखा रहा है, यानी कि दूसरा भाव और नाइन्थ हाउस दोनों एक्टिवेट कर रहा है। ये नक्षत्र का बहुत ज़बरदस्त प्रभाव होता है। नक्षत्र अगर आपके फेवर में है तो प्लेनेट भी फेवर में आ जाते हैं। तो ये video आपको कैसी लगी ज़रूर बताइए। मीन राशि पर आज हमने आपको यूट्यूब के माध्यम से बतलाया। आशा करते हैं वीडियो लाइक सब्सक्राइब भी करेंगे और इसके साथ ही हम आपसे आज्ञा लेते हैं। नमस्कार।